आपके बच्चे जो हैं इनके कोई जाती धर्म वर्ग फो है तो वो इस्कूल की चार दीवारी के बार हो सकता है या आने के बाद में ये भाई और बेहन की ऐसे से प्रतिगा करते हैं और निबाती हैं इसको और हम सब लोग जो पढ़ाने का काम करते हैं हमारा भी दर्फ मत मतह underground कि इन बच्चों में या इन बच्चों में या गाहके पर्ति इस प्रकार कि अमारे अंदर कोई गाहँ न न न पर्ति ए ब्रकार कि जिससे यह आपको लगए कि हम बोह कर रहे हो कर रहे है हमारे ये बच्चे और हम समय हैं, अपन सारे गाहवाडे मिलकर के इस गाहँ को इस इस्कूल को इन बच्चों को भवे बनाएं रम्य बनाएं और सुंदर बनाएं जिसको ले कर के जैसे ये बच्चे सफन हों इनकी प्रतिबात हैं उस एक सब्द में बहुत जबर्दस पाकत है कि शिक्सा सेरनी का वो दूद है जो पीएगा वो दारेगा और यह सही है यह बहुते हैं बच्चों के द्वारा सारी रीक व्याजाम बहुत सांदार तरीके से किया जा रहा है तो उसले को अफजाई करें एक खास बात जो मैं इस पानी का कृते लाग का हैं पाँच लाग का यह राज्किय प्राथमिक Giving लें मेगव और दूसरा ग्यूंब राज्किय उँद्वियाल है सरु पेक हो यह लूं गईं बच्चे का वम तार कि पने की नियाएथ आवशेवटा है और एक सिर्षिक्ला और उसका नतीजा है कि साथ लाग रुपे का एक जुम जहां पर आप सारी लीग व्यायम करेंगे उसकी स्विकृति हुई है वो साथ लाग का राज्कियोच मादेमिक विद्याले सरूपे कातला में बनेगा इससे बढ़ करके गरव और बोरव क्या हो सकता है यह सुवीदा है इन बच्चों के लिए हैं इस गाव के लिए हैं यह विवस्ता सारी हमारे बच्चों के लिए हैं कल आने वाले समय में यह बच्चे पढ़ करके खेल करके गाव का नाम रोसन करेंगे उनकी गर्व की अनुभूति हम करेंगे बच्चों के दारा विबिन परकार के कारेक्रम किये जाते हैं उसमें एक सांदर और द्यान आकर्शन करने वाला ये प्रदर्शन पीटी और परेट इसके बाद जो है स्वागत रस्म रहेगी उस वक्त स्वागत गीत के लिए जो कैसर आप लोग जोगा साती हैं आप लोग इतर आजाओ ब्राजों आप लोग ब्राजें या इस्टूर कुर्शियां लगी पड़ियें खड़े मत रहो इसलिए हमने कनात लगाए थी कि जो खड़े रहेंगे उनके इस्टूर पड़े रहेंगे कनात के पीछे देखिंगे ने आगे इस्टूर पड़ियें आप लोग आए और आप लोग आए या मत के सामने इस्टूर कुर्शियां हैं ग्राजें यह जो ब्राज